नमस्कार दोस्तों, डेट आज की देखो 3 August 2024 है और स्वागत है आपका editorial discussion में। आज टोटल देखो चार इश्यूज हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आर्टिकल आज हम डिस्कस करेंगे एथिक्स का एक इश्यू है। अल्जीरिया की एक बॉक्सर, वैसे देखो वुमेन इवेंट में पार्टिसिपेट करती हैं, लेकिन आरोप उन पे यह लगता है कि वो बायोलॉजिकली मैन हैं। तो स्पोर्ट्स में अनफेयर एडवांटेज का आरोप लगता है अल्जीरिया की इस बॉक्सर के ऊपर। काफी बड़ी कंट्रोवर्सी जनरेट हो गई ओलंपिक्स में। तो एथिक्स के पर्सपेक्टिव से हम ये आर्टिकल डिस्कस करेंगे। सबसे पहले एथिकल इशू सबसे पहले हम डिस्कस कर लेंगे, फिर दूसरे नंबर पे आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे लाइटनिंग स्ट्राइक्स से संबंधित। उड़ीसा की सरकार ना पाम ट्रीज यानी खजूर के पेड़ उगा रही है लाइटनिंग स्ट्राइक से निपटने के लिए। तीसरा आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे मानसून बार बार इंडियन सिटीज में क्यों तंग करता है, क्यों हर बार Waterlogging जैसे इश्यूज देखने को मिलते हैं। तो स्पंज सिटी का कंसेप्ट भी हम डिस्कस करेंगे। और सबसे लास्ट में आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे ये बीच वाला इंडिया चाइना रिलेशंस। आर्टिकल देखो उतना एनालिटिकल नहीं है, चाइना के एम्बेसडर ने, भारत में चाइना के जो एम्बेसडर है ना उन्होंने लिखा है, तो अच्छी अच्छी आइडियल आइडियल बातें हैं, मीठी मीठी बातें हैं, लेकिन वो मीठी बातें देखो छुरी के समान है। इवन 1962 वार से पहले भी चाइना मीठी मीठी बातें बोल रहा था, रिजल्ट सबने देखा, लेकिन डिस्कस कर लेंगे इस आर्टिकल को, कुछ पॉइंट्स Answer Writing में यूज हो सकते हैं इसलिए। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। इसके बाद देखो स्पोर्ट्स का एक इशू है और आप इसे ना एथिक्स में यूज कर सकते हो Answer Writing में। अभी आपको पता है पेरिस में ओलंपिक्स चल रहे हैं, तो बॉक्सिंग में ना एक मुकाबला हुआ किन किन के बीच में। राइट में आपको दिख रही हैं ये, ये है अल्जीरिया की बॉक्सर ईमान खलीफ ये, और लेफ्ट में जो आपको दिख रही हैं ये है इटली की बॉक्सर एंजिला करीनी। इनका नाम है एंजिला जोली नहीं, एंजिला करीनी। दोनों के बीच में देखो मुकाबला होता है और सिर्फ 46 सेकंड तक ये मुकाबला चलता है और इटली की जो बॉक्सर है ना ये एंजिला, ये हार मान जाती हैं। मतलब ये जो अल्जीरिया की बॉक्सर थी ना ईमान खलीफ, ये मुकाबला जीत गई सिर्फ 46 सेकंड में। लेकिन इसके बाद एक कंट्रोवर्सी जनरेट हो गई। लोगों ने ये बोलना स्टार्ट कर दिया मैच खत्म होने के बाद कि ये जो अल्जीरिया की बॉक्सर है ना ईमान खलीफ, ये वैसे अपने आप को वुमन बताती हैं, बट ये कायदे से बायोलॉजिकल मैन है। इवन पिछले साल इंटरनेशनल बॉक्सिंग फेडरेशन ने इन्हें बैन कर दिया था, इनके डीएनए की जांच की गई थी और इनको बैन कर दिया था कि आप वुमन मैचेस में पार्टिसिपेट नहीं कर सकती। लेकिन इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने इन्हें इजाजत दे दी कि आप वुमन इवेंट्स में पार्टिसिपेट कर सकती हो। समझ गए? मतलब लोगों ने बोलना स्टार्ट कर दिया कि अल्जीरिया की बॉक्सर जो मैच जीती इनके पास तो अनफेयर एडवांटेज था, ये मैन थी, बायोलॉजिकल मैन है, लेकिन वुमेन के नाम पे मैच लड़ रही है, इसी वजह से इन्होंने जो पंच मारा उससे इटली की बॉक्सर की नाक टूट गई और 46 सेकंड में इन्होंने हार मान ली।
कुछ लोगों तो कुछ लोगों ने गलती से इन्हें ट्रांसजेंडर वुमन भी बोल दिया। देखो थोड़ा सा बेसिक्स मैं आपको बताऊं, स्पोर्ट्स में ना सामान्यतः दो कैटेगरीज होती हैं, मैन और वुमेन। ऐसा इसलिए क्योंकि एवरेज तौर पर देखो मैन के पास ना कुछ फिजियोलॉजिकल एडवांटेजेस होते हैं वुमेन के मुकाबले में, इसलिए दोनों को मिक्स नहीं लड़वाते हैं, दोनों को अलग अलग लड़वाते हैं। वुमेन के इवेंट्स अलग होते हैं, मैन के इवेंट्स अलग होते हैं। क्यों? क्योंकि मैन के पास कुछ फिजियोलॉजिकल एडवांटेजेस होते हैं महिलाओं के मुकाबले में। थोड़ा सा बायोलॉजी आप समझ लीजिए। देखो ह्यूमंस में ना 23 पेयर ऑफ क्रोमोजोम होते हैं, जैसा हम सबको पता है। इनमें से देखो 22 पेयर ऑफ क्रोमोजोम ना सब में सेम होते हैं, मैन में भी और वुमेन में भी। लेकिन तेईसवां जो क्रोमोजोम होता है ना उसका डिफरेंस है। तेईसवां क्रोमोजोम महिलाओं में होता है एक्स एक्स क्रोमोजोम, जो कि फीमेल ऑर्गन्स बनाता है, और जो मैन में होता है ना तेईसवां क्रोमोजोम वो होता है एक्स वाई क्रोमोजोम, जिससे मेल ऑर्गन्स बनते हैं। तो फर्क सिर्फ कि, किसका है? फर्क सिर्फ वाई का है। यहां पे ये जो वाई क्रोमोजोम है ना, इस पे एक स्पेशल जीन होता है जिसे बोलते हैं एस आर वाई जीन। ये जो जीन होता है ना, ये टेस्टोस्टेरोन प्रोड्यूस करता है। और टेस्टोस्टेरोन देखो ये एक इंपॉर्टेंट हार्मोन है जो मसल मास, बोन स्ट्रेंथ और परफॉर्मेंस पे इफेक्ट करता है। अब बायोलॉजी के हिसाब से देखो एक्स वाई क्रोमोजोम किस में मिलता है? मैन में। लेकिन पिछले साल जब इंटरनेशनल बॉक्सिंग फेडरेशन ने टेस्ट किया तो अल्जीरिया की इस बॉक्सर में के डीएनए में एक्स वाई क्रोमोजोम मिला। समझ गए? वैसे देखो एक एक्सेप्शन होती है, कुछ रेयर केसेस में ऐसा भी हो सकता है किसी के फीमेल ऑर्गन्स हों, लेकिन फीमेल ऑर्गन्स होने के बावजूद उनके पास में एक्स वाई क्रोमोजोम हो। लेकिन ये रेयर केसेस में ऐसा होता है, और जब ऐसा होता है कि फीमेल ऑर्गन्स हैं इसके बावजूद एक्स वाई क्रोमोजोम है, तो इसको ना एक डिसऑर्डर कहते हैं। डिसऑर्डर का नाम है स्वायर डिसऑर्डर। स्वायर डिसऑर्डर ऐसी कंडीशन को कहते हैं। ये देखो डिसऑर्डर ऑफ सेक्स डेवलपमेंट का एक टाइप है, DSD, disorder of sex development का एक टाइप है। और कुछ लोग आर्ग्यू ये करते हैं कि जिन वुमेन के पास में डिसऑर्डर ऑफ सेक्स डेवलपमेंट है उनके शरीर में ज्यादा टेस्टोस्टेरोन प्रोड्यूस होता है, इसलिए उन्हें वुमेन स्पोर्ट्स में कॉम्पिटिट नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने पे उन्हें अनफेयर एडवांटेज मिलता है, क्योंकि उनकी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन प्रोड्यूस हो रहा है जो उनकी परफॉर्मेंस को इंक्रीज करता है।
और वैसे देखो हर स्पोर्ट्स फेडरेशन के ना अपने अपने रूल्स हैं, कुछ टेस्टोस्टेरोन लेवल चेक करते हैं, कुछ पासपोर्ट में लिखे जेंडर को मानते हैं। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने 2021 में डिसाइड किया था हर फेडरेशन अपने रूल्स बनाए। तो इंटरनेशनल बॉक्सिंग फेडरेशन के अनुसार तो ये डिस्क्वालीफाई हो गई थी अल्जीरिया की बॉक्सर, लेकिन इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी वो देखो पासपोर्ट में जो जेंडर लिखा हुआ है ना उसे मानती है। तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के हिसाब से ये वुमेन है और ये खेल पाई, क्योंकि वो तो पासपोर्ट के हिसाब से देखती है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी। कुल मिलाकर देखो कंक्लूजन में आप कह सकते हो कि ये काफ़ी कॉम्प्लेक्स इशू है जिसमें साइंस, एथिक्स और फेयरनेस के सवाल जुड़े हुए हैं। एक तरफ इक्वालिटी और इंक्लूजन का मुद्दा है और दूसरी तरफ फेयर कंपटीशन का। स्पोर्ट्स बॉडीज को ना इन सब चीज़ों को बैलेंस करना पड़ता है, लेकिन इस कंट्रोवर्सी में हमने देखा जिस हिसाब से क्वेश्चंस उठ रहे हैं, स्पोर्ट्स बॉडीज इस इशू को बैलेंस नहीं कर पाई हैं, तभी इतनी बड़ी कंट्रोवर्सी जनरेट हो गई है। जहां एक तरफ अल्जीरिया की बॉक्सर कह रही थी कि मुझे इक्वालिटी का हक है, मैं लड़ूंगी वुमेन इवेंट्स में, दूसरी तरफ जो इटली की बॉक्सर हैं इनका यह कहना था कि मेरे साथ इनजस्टिस हुआ, ये फेयर कंपटीशन नहीं था, बायोलॉजिकल मैन है अल्जीरिया की बॉक्सर। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चलते हैं आगे। इसके बाद देखो नेक्स्ट आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस से Lightning स्ट्राइक्स से संबंधित है। क्या कंटेक्स्ट है? देखो उड़ीसा की सरकार ने फैसला लिया है कि Lightning Strike से निपटने के लिए ना उड़ीसा की सरकार 19 लाख पाम ट्रीज प्लांट करेगी। अपना GS Paper 3 में डिजास्टर मैनेजमेंट से इस आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। पाम ट्रीज मतलब खजूर के पेड़। सबसे पहले देखो बेसिक्स से शुरुआत करते हैं, उसके बाद मैं आपको ये सारी डिटेल्स दूंगा। Lightning Strike के बारे में हम समझ लेते हैं। यूपीएससी इसके बारे में प्री में भी क्वेश्चन पूछ सकती है एंड मेंस में भी पूछ सकती है। Lightening मैं आपको बिल्कुल सिंपल भाषा में बताता हूं होता क्या है। देखो थंडरस्टॉर्म के दौरान ना आसमान में आपको बादल देखने को मिलेंगे, क्लाउड्स देखने को मिलेंगे, और क्लाउड्स के अंदर ना छोटी छोटी वाटर की जो बूंदें होती हैं ना, वाटर ड्रॉपलेट्स, पानी की बूंदें छोटी छोटी, वो टकराती हैं आपस में आइस पार्टिकल्स के साथ में। ये क्लाउड है, क्लाउड्स में छोटी छोटी पानी की बूंदें आइस पार्टिकल से टकराती हैं, तो इसकी वजह से ना बादल के अंदर ना इलेक्ट्रिकल चार्ज डेवलप होते हैं। इलेक्ट्रिकल चार्ज बादल में ऊपर ऊपर पॉजिटिव चार्ज डेवलप होंगे, नीचे नीचे नेगेटिव चार्ज डेवलप होंगे, ऐसा हो जाता है। अब ऊपर पॉजिटिव चार्ज बादल के अंदर, नीचे इलेक्ट्रिक चार्ज, ऐसे बहुत सारे बादल्स में आपस में होता है।
अब ऊपर पॉजिटिव चार्ज, नीचे इलेक्ट्रिकल चार्ज, तो दोनों के बीच में ना एक बहुत स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो जाता है। फिजिक्स का कंसेप्ट है इलेक्ट्रिक फील्ड, जहां पे इलेक्ट्रिक चार्ज होता है ना उसके चारों ओर इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होता है जो कि दूसरे ऑब्जेक्ट्स के ऊपर फोर्स भी लगाता है। तो बादल में ऊपर पॉजिटिव चार्ज, नीचे इलेक्ट्रिक चार्ज। अब यहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होता है। अब देखो जैसे जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड मजबूत होगा पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज के बीच में, ऊपर पॉजिटिव चार्ज नीचे नेगेटिव चार्ज, तो, तो इलेक्ट्रिक फील्ड जब मजबूत होगा ना तो फिर एक रास्ता बन जाएगा इलेक्ट्रिसिटी के फ्लो होने का। इलेक्ट्रिसिटी फ्लो हो सकेगी क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड मजबूत हो गया है पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज के बीच में। इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो होना मतलब करंट का फ्लो होना। अब ये तो देखो एक क्लाउड का एग्जाम्पल मैंने आपको बताया। अब आपको पता है आसमान में बहुत सारे क्लाउड्स होते हैं, ये एक क्लाउड है, ये सेकंड क्लाउड है। इलेक्ट्रिक फील्ड तो एक क्लाउड के पॉजिटिव चार्ज और दूसरे क्लाउड के नेगेटिव चार्ज के बीच में भी डेवलप हो सकता है। करंट तो इन दोनों के बीच में भी जनरेट हो सकता है, मतलब मूव कर सकता है। तो देखो इस क्लाउड का पॉजिटिव चार्ज और दूसरे क्लाउड का नेगेटिव चार्ज, दोनों के बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड इतना मजबूत कि करंट फ्लो कर जाए। तो जब करंट फ्लो करता है ना तो आसपास की जो एयर है ना वो गर्म हो जाती है, और जैसे ही आसपास की जो एयर गर्म होती है ना, एयर ना ब्राइटली ग्लो करने लगती है हीट की वजह से, मतलब चमकने लगती है। और वही हम देखते हैं आसमान में, क्योंकि करंट मूव किया, इलेक्ट्रिसिटी डिस्चार्ज हुई एकदम से, और एयर में आसपास, मतलब जहां से डिस्चार्ज हुई आसपास की जो एयर है वो गर्म हो गई और एनर्जी एमिशन हुई लाइट के माध्यम से। अब उसी प्रकार से देखो, अब मान लीजिए कोई बिल्डिंग है, पॉजिटिव चार्ज तो यहां पर भी है और बादल के ऊपर वाले हिस्से में नेगेटिव चार्ज है, दोनों के बीच में भी तो इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप हो सकता है ना, होता है। इलेक्ट्रिसिटी एकदम से डिस्चार्ज होती है और जैसे ही इलेक्ट्रिसिटी डिस्चार्ज होती है कई बार ज़मीन पर पेड़ों को नुकसान पहुंचता है या फिर बिल्डिंग्स को नुकसान पहुंचता है। आवाज़ क्यों आती है? बादल जब गरजते हैं आवाज़ भी तो आती है ना। ये देखो, जब देखो इलेक्ट्रिसिटी डिस्चार्ज होती है पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज के बीच में, तो एकदम से ना जहां से इलेक्ट्रिसिटी डिस्चार्ज हुई उसके आसपास एयर एकदम से एक्सपेंड करती है और कॉन्ट्रैक्ट करती है। इसी चीज की वजह से आवाज आती है, बादलों की थंडरिंग होती है। तो ये Lightening का पूरा कंसेप्ट हमने समझ लिया। इस प्रकार से देखो बेसिक्स समझने के बाद अब हम आते हैं आज के आर्टिकल की तरफ। देखो उड़ीसा में Lightning स्ट्राइक्स ज़्यादा क्यों आती हैं, आप ये डेटा देखिए। उड़ीसा में पिछले 11 सालों में ना 3790 लोगों की डेथ हो गई है Lightning स्ट्राइक्स की वजह से, और अकेले तीन पिछले तीन फिस्कल ईयर्स में 791 लोगों की डेथ हो गई है।
सितंबर, 2 सितंबर 2023 को ना दो घंटे के अंदर अंदर इकसठ हजार Lightning Strikes उड़ीसा में आई, जिसकी वजह से 12 लोगों की डेथ हो गई। उड़ीसा देखो ईस्टर्न कोस्टल स्टेट है, ट्रॉपिकल जोन में आता है, हॉट ड्राई क्लाइमेट है, तो ये सारी जो कंडीशंस है ना बिल्कुल परफेक्ट है Lightning Strikes के लिए। अगर मान लीजिए यूपीएससी प्री में ये क्वेश्चन पूछ लेती है कि हमारे देश के किस हिस्से में Lightning Strikes सबसे ज़्यादा आती हैं, तो देखो ये climate resilient observing system promotion council and Indian meteorological department की एक रिपोर्ट है जिसका नाम है एनुअल Lightening रिपोर्ट 2023-2024। इसके अनुसार देश में जो ईस्टर्न एंड सेंट्रल इंडिया है ना, वहां पे Lightning Strikes या फिर क्लाउड टू Lightening की जो घटनाएं हैं वो सबसे ज्यादा होती हैं। अब उड़ीसा सरकार ने एक फैसला लिया है कि हम 19 लाख पाम ट्रीज, पाम ट्रीज मतलब खजूर के पेड़ उगाएंगे Lightning Strikes से निपटने के लिए। देखो ये खजूर के जो पेड़ होते हैं ना, बाकी पेड़ों की अपेक्षा करते इनकी हाइट काफ़ी लंबी होती है, मॉइस्चर होता है, इस वजह से ये जो है ना Lightening को आसानी से एब्जॉर्ब कर पाते हैं और इसकी वजह से पेड़ Lightening को एब्जॉर्ब कर पाते हैं तो ग्राउंड पे जो इंपैक्ट है ना वो कम से कम होता है। स्पेशल रिलीफ कमिश्नर ऑफिस ने ना उड़ीसा में 7 करोड़ का फंड एलोकेट किया है पेड़ उगाने के लिए। जो एग्जिस्टिंग पाम ट्रीज है ना उनको काटना भी अब बैन हो गया है, लेकिन कुछ एक्सपर्ट्स ना क्वेश्चन रेज करते हैं कि एक पाम ट्रीज को ना 20 मीटर हाइट पे पहुंचने में ना 15 से 20 साल लग जाते हैं, और फिर भी कंसर्न रहते हैं कि कुछ जो पेड़ हैं वहां पे देखो Lightning Strikes की वजह से आग लग सकती है, तो क्या ये उचित स्ट्रेटजी है Lightning Strike से निपटने के लिए? तो इस पे कुछ एक्सपर्ट्स क्वेश्चन रेज कर रहे हैं। खैर ये छोटा सा आर्टिकल था, हमने डिटेल से डिस्कस कर लिया, चलते हैं आगे। इसके बाद देखो नेक्स्ट आर्टिकल है why Indian cities are never prepared for monsoon. आप अपना सिलेबस में GS paper 3 के इन टॉपिक्स से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो जो हादसा हुआ ओल्ड राजेंद्र नगर में वो सब हमको पता है, लेकिन सिर्फ ये दिल्ली का हाल नहीं है, आप देश के दूसरे शहरों में देखो आपको इसी प्रकार की सिचुएशन मिलेगी। सड़कों पे पानी जमा मिलेगा थोड़ी सी बारिश के बाद में। देखो पुराने समय में ना हमारे देश की सिटीज़ बल्कि ज़्यादा सिस्टमेटिक थी, ज़्यादा व्यवस्थित ढंग से थी। आप इंडस वैली सिविलाइजेशन को देखिए, वहाँ पे कैसे वाटर ड्रेनेज सिस्टम था, लेकिन मॉडर्न सिटीज़ हमारे देश में ऐसी नहीं है। इवन देखो मेडिवल ईरा में भी ना बारिश ज़्यादा आती थी तो पानी का ड्रेनेज हो जाता था, नदियों का, स्ट्रीम्स का, नालों का जाल हुआ करता था। लेकिन मॉडर्न ईरा में हुआ क्या है, कंस्ट्रक्शन इतना ज़्यादा हुआ है, इतना ज़्यादा हुआ है जिसकी वजह से ना हर तरफ कंक्रीट देखने को मिलता है। पानी जाए तो जाए कहाँ। पॉपुलेशन बढ़ने की वजह से पानी का जो वेस्ट है वो ज़्यादा होता है, लेकिन जो सीवरेज इंफ्रास्ट्रक्चर है वो देखो, वो देखो पुराने समय के हिसाब से है। जैसे राजेंद्र नगर में ये घटना हुई, मैं सिर्फ आपको एग्जांपल दे रहा हूं, हर जगह का यही हाल है। 50-50 साल पुराना सीवरेज इंफ्रास्ट्रक्चर है, लेकिन उसके बाद पॉपुलेशन कितनी ज़्यादा बढ़ गई है। राजेंद्र नगर में आप देखिए, जब से यूपीएससी का हब बना है तब से लेके अभी तक इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन उस एरिया में रहने लगी है, लेकिन सीवरेज इंफ्रास्ट्रक्चर उतने का उतना। जब देखो पॉपुलेशन बढ़ रही है ना, हर जगह हम जैसे ट्रेन्स हैं, ज़्यादा ट्रेन्स चलाने की कोशिश करते हैं, नए नए हाईवेज बनाने की कोशिश करते हैं ताकि जाम ना लगे, लेकिन सीवरेज सिस्टम को एक्सपेंड करने की दिशा में रेयरली हम ध्यान देते हैं और उसी का नतीजा है कि हर जगह waterlogging देखने को मिलती है हमारे देश के बड़े शहरों में थोड़ी सी भी बारिश आने पर। और पुराने समय में मेडिवल ईरा में जो ये नदी नाले हुआ करते थे ना, जिसके थ्रू वाटर ड्रेन हुआ करता था, अब देखो बहुत सारे ऐसे नाले जो हैं, स्ट्रीम्स जो हैं, अब उनको कवर किया जा चुका है, इंक्रो में इंक्रोचमेंट हो गई है, वहां पे घर वगैरह बन गए हैं। तो पानी के ड्रेनेज का जो पहले सोर्स हुआ करता था, आज के समय में वहां पे पानी जा ही नहीं सकता, क्योंकि वहां पे अब इंक्रोचमेंट हो चुकी है, वहां पर भी अब कंस्ट्रक्शन हो चुकी है। और एक दिक्कत हमारे शहरों में यह भी है, चूंकि देखो प्लानिंग के हिसाब से डेवलपमेंट नहीं हुई है। कई जगह तो ऐसी हैं सिटीज में हिल्स को, पहाड़ियों को समतल करके वहां पे कंस्ट्रक्शन हुई है। अब देखो प्रॉपर प्लानिंग नहीं है, कई कई जगह ना इंक्लाइन है और कई कई जगह जमीन जो है वो डिक्लाइन शेप में है। जैसे ये देखो, कई जगह जमीन आपको ना ऐसे दिखेगी, पानी यहाँ आता है यहाँ जमा हो जाता है, और कई कई बार जमीन ऐसे दिखेगी आपको पूरी तरह से, क्योंकि समतल नहीं है, प्लेन नहीं है, तो इस वजह से waterlogging और भी ज़्यादा होती है। देखो कुछ महीनों पहले ना हमने एक आर्टिकल डिस्कस किया था स्पॉन्ज सिटी वाला, चाइना ने किस प्रकार से अर्बन एरियाज में फ्लड पे कंट्रोल पाया है, waterlogging पे कंट्रोल पाया है। तो एक कंसेप्ट है स्पॉन्ज सिटीज का, वो कंसेप्ट आप एक बार रिवाइज कर लीजिए, पहले हमने डिस्कस किया था लेकिन फिर से एक बार रिवाइज कर लीजिए क्योंकि ये काफी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। देखो हर साल हम भारत के ना अलग अलग शहरों में इस प्रकार की सिचुएशन देखते हैं। शहरों के नाम बदल जाते हैं, ईयर बदल जाते हैं, कभी चेन्नई तो कभी बेंगलुरु, कभी हैदराबाद, कभी मुंबई, कभी दिल्ली, लेकिन सिचुएशन ज्यों की त्यों रहती है। क्यों हर साल भारत में अर्बन फ्लड आती है? ये यूपीएससी का फेवरेट टॉपिक है। दो या तीन बार यूपीएससी एक अर्बन फ्लड पे क्वेश्चन पूछ चुकी है और एक बार तो एक ही साल में यूपीएससी ने दो क्वेश्चन पूछ लिए थे अर्बन फ्लड में, GS Paper-3 में और GS Paper-1 में भी। देखो हम चाइना की स्पंज सिटी का कंसेप्ट समझें उससे पहले आप रीजंस की बात कीजिए कि अर्बन फ्लड भारत में आती क्यों है, भारत के सिटीज का ये हाल होता क्यों है। देखो नॉर्मल सा पॉइंट है, जैसे जैसे हमारे देश में अर्बनाइजेशन इंक्रीज हुआ, गांव से लोग आने लगे शहरों में, ज्यादा लोग रहने लगे शहरों में। लेकिन देखो शहरों का इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया गया था 3 लाख लोग रहने के लिए, अब 30 लाख लोग रहने लगे हैं।
अब उनका वेस्ट वाटर है वो कहाँ जाएगा? जैसे देखो जनसंख्या बढ़ती है ना, रोड चौड़े करने पड़ते हैं, ज्यादा घर बनाने पड़ते हैं, लेकिन वेस्ट वाटर जहां से जाता है उस ड्रेन का साइज इंक्रीज हुआ? बिल्कुल नहीं, बल्कि कम हो गया। आप ये देखिए, ये तस्वीर देखिए, ड्रेन्स का, रिवर्स का शहरों में इतना ज्यादा इंक्रोचमेंट हुआ है, पानी अगर थोड़ा सा भी इंक्रीज हो जाए, जगह ही नहीं है बिल्कुल भी। तो ये इंक्रोचमेंट जो है ये एक बड़ी वजह है, पानी की निकासी के लिए स्पेस है ही नहीं, समझ गए। और दूसरा देखो, पानी कहाँ जाएगा बारिश का? कॉन्क्रीटाइजेशन, पेड़ों को नहीं छोड़ा गया है। शहरों में ना हर तरफ आपको कंक्रीट ही कंक्रीट देखने को मिलेगा, तो पानी का नीचे जाने की जगह ही नहीं है। और देखो कुछ तो क्लाइमेट चेंज भी है, मतलब बारिश जैसे अब आई पिछले एक हफ्ते में एकदम से नॉर्थ इंडिया में बहुत ज्यादा बारिश आ गई है। बट देखो क्लाइमेट चेंज अब एक रियलिटी है, इससे हम भाग नहीं सकते, ये चीजें तो फ्यूचर में और भी ज्यादा होंगी। लेकिन हमारी सिटीज ना रिजिलियंट नहीं है। रिजिलियंट मतलब एक स्प्रिंग होता है ना, स्प्रिंग को दबाओगे वापस उसी शेप में आ जाता है। तो उसी प्रकार से ना रिजिलियंट इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए। थोड़ा सा डिजास्टर आया तो ऐसा नहीं कि सब कुछ तबाह हो गया, इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान ना पहुंचे, डिजास्टर झेल ले, वैसा इंफ्रास्ट्रक्चर हमें आज के समय में चाहिए। अब देखो सीवरेज का साइज उतने का उतना ही है, मतलब जैसे रोड चौड़ी हुई सीवरेज का साइज भी तो इंक्रीज होना चाहिए था ना, सीवरेज की कैपेसिटी इंक्रीज होनी चाहिए थी, लेकिन नहीं हुई। खैर केस स्टडी की बात करते हैं। चाइना का एक कंसेप्ट है ये स्पंज सिटी का। स्पंज सिटी मतलब स्पंज क्या होता है, जैसे पोचा लगाते हैं ना हम, पोचे को क्या करते हैं, गीले पानी में डालते हैं, वो पानी को एब्जॉर्ब करता है, पोचा लगाते हैं, और जब थोड़ा सा पोचा लग जाए उसको निचोड़ देते हैं ताकि जो खराब पानी है वो निकल जाए। फिर से दोबारा पोचे को साफ पानी में निचोड़ते हैं ताकि साफ पानी का पोचा लगे। तो ये एक एग्जाम्पल है स्पंज का। स्पंज का रसगुल्ला भी आपने खाया होगा। स्पंज मतलब वो चीज जो ना पानी को एब्जॉर्ब कर लेती है, पानी को एब्जॉर्ब कर लेती है और बाद में उससे पानी निकाला जा सकता है। तो चाइना की स्पंज सिटी का कंसेप्ट ये है कि आप ना इस प्रकार का इंफ्रास्ट्रक्चर इस्टेब्लिश करो, जब रेन वाटर आता है ना, आप उस रेन वाटर को एब्जॉर्ब कर लो और बाद में रेन वाटर को आपने एब्जॉर्ब कर लिया तो फ्लड नहीं आएगी, है ना। और बाद में उसी रेन वाटर का आप इस्तेमाल करो बजाय कि उसके की नालों में बहने के। वो रेन वाटर जो नालों में बह जाता, पानी वेस्ट हो जाता, ऐसा करने के बजाय आप रेन वाटर को एब्जॉर्ब करो और बाद में उस पानी का इस्तेमाल करो अपनी नॉर्मल एक्टिविटीज के लिए। ये है स्पंज सिटी का कंसेप्ट। स्पंज सिटी के कंसेप्ट में चाइना ने क्या किया, रूफ पे गार्डन से इस्टेब्लिश किए, छतों पे रोड्स को परमिएबल बना दिया ताकि पानी जो है वो नीचे चले जाए, पेवमेंट्स को परमिएबल बना दिया गया ताकि पानी जो है वो जमीन के नीचे चला जाए। मतलब बहुत सारे मेथड्स चाइना ने अपनाए ताकि ज्यादा बारिश एक बार आ जाए ना तो पानी को एब्जॉर्ब कर लिया जा सके और उसी पानी को बाद में यूज कर लिया जाए, जैसे पोछे की तरह। समझ गए? तो ये है चाइना का स्पंज सिटी का कंसेप्ट। भारत में भी देखो, हम अक्सर सजेशंस की बात करते हैं और चीजें बदलती भी हैं, ऐसा नहीं है कि भारत में चीजें नहीं बदल रही हैं, लेकिन समय ज्यादा लग रहा है। थोड़ी गति जो है ना चीजों के बदलने की तेज होनी चाहिए। चाइना को फायदा मिला, चाइना में डेमोक्रेसी नहीं है इसलिए चाइना को एक फायदा मिला और चाइना ने बहुत तेजी से चाइना डेवलपमेंट लेके आया। अब इंडिया को भी ना, इंडिया सुपर पावर बनना चाहता है, इंडिया विश्व गुरु बनना चाहता है, इंडिया डेवलप कंट्री बनना चाहता है, तो जिस हिसाब की सोच है ना उस हिसाब की स्पीड इंडिया को रखनी होगी चीजों को बदलने के लिए। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल देखो, इंडिया चाइना रिलेशंस से संबंधित है। अपना सिलेबस में जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये तस्वीर है इंडिया में चाइना के सत्रहवें एम्बेसडर जू फेयोंग की। ये जो नाम है ना जू फेयोंग, इन्होंने ही ये आर्टिकल लिखा है। तो जाहिर तौर पे देखो अच्छी अच्छी बातें लिखेंगे, कोई एनालिसिस तो करेंगे नहीं। तो कुछ अच्छी चीज़ें जो इनके आर्टिकल से हम यूज़ कर सकते हैं Answer Writing में, वो मैं आपको बता देता हूँ। देखो चाइना और इंडिया दोनों एशिया के ना सबसे पावरफुल देश हैं। दोनों देशों की पॉपुलेशन एक बिलियन से ज़्यादा है और दोनों देशों की इकोनॉमी काफ़ी तेज़ी से ग्रो हो रही है। ये कहते हैं कि मैं पिछले तीन महीनों में ना खूब घूमा हूँ इधर उधर इंडिया में, और मुझे ये जान के काफ़ी खुशी हुई कि बहुत बढ़िया ढंग से इंडिया ने अपनी एंशियंट सिविलाइजेशन को नर्चर किया है। और देखो घूमने पे एक चीज़ का पता लगा कि लोगों में ना इंडिया चाइना रिलेशंस को लेके अच्छी सपोर्ट है। दोनों देश अपनी खोई ग्लोरी को हासिल करने की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं, मतलब रिजुवनिएशन हो रहा है दोनों देशों में। और दोनों देशों के जो प्रीमियर्स हैं अभी भारत में नरेंद्र मोदी और वहां पे शी जिनपिंग, दोनों देखो इंडिया चाइना रिलेशंस को बहुत तवज्जो देते हैं। लेकिन ये बोलते हैं कि पिछले तीन महीने में इंडिया में मैं घूमा, उससे मुझे एक चीज़ का एहसास हुआ कि अभी भी ना दोनों देशों को एक दूसरे के, एक दूसरे को जानने की आवश्यकता है। इंडिया में अभी इंडियंस को चाइना के बारे में बहुत कुछ जानना है और चाइना के लोगों को इंडिया के बारे में बहुत कुछ जानना है। तो यहां पे ना फाइव म्यूचुअल्स का कंसेप्ट देते हैं चाइना के एम्बेसडर। सबसे पहला म्यूचुअल है म्यूचुअल रिस्पेक्ट, दूसरा म्यूचुअल है म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग, तीसरा म्यूचुअल ट्रस्ट, चौथा म्यूचुअल एकोमोडेशन और पांचवा म्यूचुअल एकम्प्लिशमेंट। तो एक एक करके मैं थोड़ा बहुत आपको बता देता हूं, बस आंसर में यूज कर इसको उसके लिए है, अदरवाइज उतना इंपॉर्टेंट आर्टिकल नहीं है। आइडियल आइडियल चीज़ें बताई हुई हैं और चाइना का आपको भी पता है, कहने के लिए कुछ और बातें मीठी मीठी करेगा लेकिन एक्शंस एग्रेसिव होते हैं चाइना के। तो म्यूचुअल रिस्पेक्ट में ये बोलते हैं दोनों देशों को ना एक दूसरे की यूनिक चीज़ें जैसे देखो खाना पीना है, कल्चर है और डेवलपमेंट है, डेवलपमेंट का तौर तरीका है, इनको रिस्पेक्ट करना चाहिए। जैसे इंडिया का, इंडिया की एक फेमस कहावत है, जैसा देश वैसा भेष। इसका मतलब यह है कि हमें दूसरों के तौर तरीके समझने चाहिए। इसके बाद दूसरा म्यूचुअल बताते हैं चाइना के एम्बेसडर, बोलते हैं म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग, मतलब आपसी समझ। दोनों देशों को ना एक दूसरे के गोल्स और चैलेंजेस को समझना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल चाइना समझता है कि इंडिया का भी एक बड़ा गोल है 140 करोड़ लोगों की जिंदगी को बेहतर बनाना। उसी प्रकार से इंडिया को चाइना के गोल के बारे में भी समझ रखनी चाहिए। तीसरा म्यूचुअल है म्यूचुअल ट्रस्ट, मतलब आपसी भरोसा। दोनों देशों को एक दूसरे पे शक नहीं करना चाहिए। चाइना और इंडिया को यह सोचना चाहिए कि वो एक दूसरे के लिए अपॉर्चुनिटीज हैं, ना कि खतरा, ना कि थ्रेट। फिर देखो नेक्स्ट म्यूचुअल चाइना के एम्बेसडर देते हैं म्यूचुअल एकोमोडेशन, मतलब, मतलब आपसी सामंजस्य। देखो दोनों देशों के बीच में ना डिफरेंसेस तो नेचुरल हैं, लेकिन उन्हें हैंडल करना आना चाहिए और डायलॉग्स के थ्रू प्रॉब्लम्स सोल्व की जा सकती हैं। इसके बाद नेक्स्ट है म्यूचुअल अकम्प्लिशमेंट, मतलब मिल के सफलता प्राप्त करना। दोनों देश अपने डेवलपमेंट गोल्स पे फोकस कर रहे हैं। चाइना और इंडिया एक दूसरे की सक्सेस में हेल्प कर सकते हैं। जैसे देखो इंडिया का गोल है दो हज़ार सैंतालीस तक भारत को डेवलप कंट्री बनाना है, विकसित भारत बनाना है। तो चाइना ना भारत की मदद कर सकता है इस गोल को अचीव करने में। चाइना साथ मिलके काम करना चाहता है इंडिया के इस गोल के लिए। तो चाइना के एम्बेसडर फिर बोलते हैं देखो ये पांच म्यूचुअल्स जो है ना वो पुराने 1950 और के पीसफुल कोएग्जिस्टेंस के कंसेप्ट से इंस्पायर्ड हैं और ये प्रिंसिपल्स दोनों देशों के लीडर्स के आइडियल से मिलते जुलते हैं। एम्बेसडर देखो नालंदा यूनिवर्सिटी का भी जिक्र करते हैं। वो बोलते हैं 400 साल पहले चाइना के एक मोंक जुआनजंग यहाँ पर पढ़ाई करने आए थे और ये दिखाता है कि चाइना और इंडिया के बीच में पुराने कल्चरल रिलेशंस हैं। लास्ट में कंक्लूजन में बोला जाता है, देखो एक बार चाइना के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने बोला था अगर चाइना और इंडिया दोनों एक आवाज में बोलते हैं ना तो पूरी दुनिया उस आवाज को सुनेगी। और प्रधानमंत्री मोदी ने भी एक बार बोला था चाइना और इंडिया दो बॉडीज एक स्पिरिट है। तो इस प्रकार से देखो Dragon Elephant tango ये बिल्कुल करेक्ट चॉइस होगी दोनों देशों के लिए। दोनों देशों के जो लीडर्स हैं वो देखो रैशनल हैं और उनके अंदर कैपेबिलिटी है कि दोनों देशों को ऐसी डायरेक्शन पर ले जाया जाए जिससे रिश्ते हार्मनी में रहें, दोनों देशों में प्रॉस्पेरिटी आए और दोनों देशों के लोगों में परस्पर जो रिलेशंस हैं वो मजबूत हों। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया इंडिया चाइना रिलेशंस से संबंधित अच्छी अच्छी चीजें हैं मेनली इस आर्टिकल में। लास्ट में क्वेश्चंस हम देख लेते हैं।
क्वेश्चन देखो, आपको एक ही अटेम्प्ट करना है स्पंज सिटी से संबंधित जो हमने आर्टिकल डिस्कस किया था। 250 वर्ड्स में आपको इस क्वेश्चन का आंसर देना है। तो ये ये थी हमारी आज की डिस्कशन। आज हमने देखो चार इश्यूज को टोटली डिस्कस किया। पहला तो एथिकल इशू था। तो मिलते हैं फिर से एक नई डिस्कशन के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, अच्छे से पढ़िए। Thank you, thank you very much for discussion.